दोस्तों आपको साल 2008 का पॉपिलर सीरियल किस देश में है मेरा दिल तो याद होगा जिसमें अभिनेता हर्शत चोपड़ा ने अपने इंट्रास्टिंग करेक्टर प्रेम जुनेजा से लोगों के दिलों में खलबली मचा दी थी जो अपने अटैशिंग लोग और मनभावने आक्टिंग से लोगों के जहन में इसकदर बस गए कि ये छोटे परदे पर उस समय से लेकर आपता किसी ना किसी अफ़तार में नए गिर्दार के साथ दर्शी को क्वेंटिटेंग करते आए हैं लेकिन दोस्तों कि आपको पता है कि सब के दिलों में खलबली मचाने वाले अभिनेता हर्शिक चोपड़ा के दिल में उस वक्त खलबली मच गई जब ये किसी के प्यार में इसकदर कुम हो चुके थे कि ये उन्हें पाकर उनका उजीवन साथी बनाना चाहते थे पर तभी इनके साथ छोटे पड़े पर काम करने वाले अभिनेता ने इनकी महबूबा को इनके प्यार को इन से छी लिया जो अब इनकी ना होकर उस अभिनेता की हम सफर बढ़ने को तयार पोच चुकी है तो आईए जानते हैं उस अभिनेता के बारे में दोस्तो हर्षर चोपड़ा ने अपने अक्टिंग करियर में सीरियल कि इस देश में है मेरा दिल से जो पॉपलारिटी हासल की थी उसी किदाम पर ये आज पी टीवी इंडासी में कहीं ना कहीं सर्वाइव कर पा रहे हैं लेकिन इसी सीरियल के कुछ समय बाद ये चोटे परदे की खुबसोत अक्टिंग के प्यार में पड़े जिनके साथ ये उसी समय अपना घर पसाना चाहते थे पर समय पर दूसरे अभिनेता ने इनकी गल्फरेंट को छीन लिया और इनके प्यार को हमीशा हमीशा के लिए ज चूटिंग कर रहे थे तब ये उनके प्यार में कुछ इस तरह पड़े कि हमीशा हमीशा के लिए उन्हीं के साथ होना जाहते थे मगर जैसे जैसे इन दोनों के बीच में नजदी क्या बढ़ती गई वैसे वैसे दूसरे के प्यार में पागल हो गए लेकिन जब ये सीरियल करते करते काफी जादा फ्रेंटली हो गए और इनकी ये बाचित एक सीरियल रिलेशन्शिप में भी तब्दीर हो गए जहां पर शुति जहां ने हर्शक चोपरा के साथ इंडरेक्ली ब्रेक अप भी कर लिया और आपको जानकर बेहत हैरानी होगी कि करन कुराल कपूर जरूर बताएं और साथी टीवी इंडास्यों से जुड़ी ऐसी और मज़दार खबरों को जाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें